नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर सो दोस्तो आज हम बात करेंगे 69 अजा सिच्छक बरती लेटेस्ट अपडेट तो दोस्तो इंतजार की गडियां समाप तुई और दोस्तो आज 3 मार्च 2020 तारीक आज की है तो दोस्तो आज सबसे 69 अजा सिच्छक बरती केस की सुनवाई होनी है तो दोस्तो सबसे पहले देखेंगे 69 अजा सिच्छक बरती मामली की अति महत्पूर सुनवाई आज देखे केस डिटेल्स जियां दोस्तो केस का विवरड़ क्या है 69 अजा सिच्छक बरती मामली की सुनवाई आज कोट नमब पर एक में एडिसनल में नमबर तीन पर होगी इस संबंध में कार लिष्ट भी जारी हो चुकी है सुनवाई दोस्तों दो पहर दो बचकर 15 मिनट से शुरू हो जाएगी आज से इच्छा मित्रों का पच्छ सुना जाएगा उसके बाद बीटीसी बीएट वालों को रिजोइंडर लिया जाएगा जिया दोस्तों ये देखिया आज केस का विवड़ है तीसे नमर पर हमारा के साथ लिष्टेड है तो दो पहर दोस्तों दो बचकर 15 मिनट से आप लोग तयार रहिएगा आज सबसे महत्पूर सुनाई कोर्ट नमर व वर्सेस बीएट वर्सेस बीटीसी जिया दोस्तों सब आमने सामने होने वाले और दोस्तों आपके मन में एक सवाल उट रहोगा क्या केस की सुनवाई शुरू हो चुकी है उसके लिए दोस्तों आमने कमेंट बॉक के आपके लिए प्रॉपर लिंक दे रखा है जिस पर दो करेंगे फाइनल कट आपको लेकर आज होगी अंतिम सुनुए जियां दोस्तों अगर सब कुछ सही रहा तो आज ये केस का ओडर रीजर वकल लिया जागा जियां दोस्तों अब ज्यादा समय नहीं लगेगा और आपके मन में जो दो सवाल और उठ रहे थे टेट पास इच्छ है ठीक है न तो एके करके आज हम डिसकस करेंगे आपके हर एक सवाल का जवाब इस वीडियो में छुपा है तो इस वीडियो को सुरुष लेकर अंतर तक देखेगा अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पने हो तो पहले दोस्तों जो रेट कलर की सब्सक्राइब की बटन की संक्या कितनी है तो दोस्तों देखे जो सिच्छा मित्र की टीम ही कहती है तो उनके हिसाब से दोस्तों जो उनकी संक्या हो सकती है जो यूपिटेट या सीटेट कोई भी परिच्छा पास कर चुके हैं उनकी संक्या तकरीबन 22,000 हो सकती है जिया दोस्तों 22,000 उनका डेट आपके फिर से जीत होगी, ठीक है न, देखे दिक्कत कहाँ पर है, सिच्छा मित्र दोस्टों पास होने की जो तादात उचते हैं बच्चे, उनको दोस्टों ये टेंसर न थी कि अगर 40-45 ये ही जीत होती है, कहने का मतलब दोस्टों जो अंतिम कटाफ या फाइनल कटाफ को 40 45 ही लगती है, जिसमें से आपको पास होने के लिए नंबर लाना पड़ेगा, 60 नंबर और 66 नंबर, तो क्या होगा, और 60 पैसेट का मतलब दोस्टों हम डिफाइन कर दें आपको, काफी शात्र केंफिजन में रहते हैं, 90 और 97 में नंबर, ठीक है न, तो सिच्छा मित्र जी कम नहीं होती है, इतनी वेकंसी आती है, आपको पता होगा, भी BEO की वेकंसी है, जिस सिर्फ 309 पत उपर, ठीक है न, उसमें 5 लाग साधिक आवेजन हो गये, तो फिर भी 5 लाग से कम, 4 लाग 10 जार बच्चों ने आवेजन किया है, ठीक है, बच्चों ने पेपर दिया है, आवेजन करने वाले से छात्रों किया हो सकता है, थोड़ा बहुत ज्यादा रही हो, लेकिन इतने बच्चों ने दो भाई पेपर दिया था, 4 लाग 10 लाग 10 लाग, तो इतने छात्रे समझे थे हैं 69 रजा सिच्छक वर्ती में, और इनी छात्रों को नौकरी लेनी है, तब दोस्तों, अगर हम 22,000 सीटे निकाल देते हैं, तब भी आपके पास 47,000 सीटे बचेंगी, जिसमें ऐसे आपको नौकरी पत्र बढ़ सकता है, तो मतलब एक तरह से कहना दोस्तों, यह हमारा कि यह काफी आसान है, आपको नौकरी मिल सकती है, थोड़ा सा आपको सयम रखना ह कि उसको सई से कैल्कुलेट करना है, ठीक है, तो उमीदे दोस्तों, आपको नौकरी मिल जाएगी, और आसानीस मिलेगी, देखे आपको एक बात और बता दे, जब 40-45, कटाफ लगी कि दोस्तों, होगा तब भी, काफी शात्र ऐसे होंगी, जो 60-60-60 नमबर भी नहीं ला प जरूरी है, हर एक वर्ग में, हर एक कैटेग्री में, सबसे पहले दोस्तों बात आती है, आपके जनरल कैटेग्री में, हम बात दोस्तों कहा रहा है, 40-45 कटाफ आपके जीत के बाद, ठीक है न, 47,000 सीटे बचेंगे आपके पास, 47,000 सीटे में जनरल, OBC, SC, और HD, कैसे दोस से कम, आपके पास 70 रंग का गुड़ाग होना चाहिए, तभी दोस्तों आप फाइट में हैं, लेकिन इतना भी टेंसन आप नहीं लेना है, दोस्तों हो सकता कि आपके जिले में हो सकता कि गुड़ाग क्या कटाप ज्यादा जाए, नौकरी पाने के लिए जो मिरिड बने, दूसरे जिलो में कम जा सकती, ऐसा नहीं कि हर जिलो में 70 ही जाएगी, वो सकता कहीं पर कम भी जाए, देखिए आपके एक और चीज़ बताए हम, जो academic दोस्तों है उसको आप समझना पड़ेगा आपको, जितने 600 नमर पा रहे होंगे, उनका 240 अंका गुड़ाग क्या वेट 26 का, ये वेटिज दोस्तों आपके गुड़ाग बनेगा, ठीक है न, समझ लिजे कुछ बात है पहले, उसके बाद दोस्तों आपका जो academic है, जो mostly बच्चों का, maximum बच्चों का, हम कहरें 4,10,000 चात्रों में, जो बनेगा दोस्तों, वो maximum to maximum 25 संका बनेगा, जियां दोस्तों पहले चात्रों के नमर उतने नहीं आते थे, जो चात्र पहले बेट कर चुके होंगे, उनके 60%, 60% ऐसे करके उनका रिजर्ट बनाओगा, तो maximum 200 चात्रों का जो होगा, वो 25 से लेके, 28 अंका गुड़ाग बनेगा, समझ जाए कुछ बात हो को पहले, अगर दोस्तों आज जाएंगे, यहाँ पर 26, 6, 6, 12, 3, 25, 6, 26 अंका गुड़ाग बनता है, सो ची आपका जो आपका गुड़ाग बनेगा 62 किसी का बन जाएगा, किसी का 65 तक बनेगा, ठीक है, बस मतलब आपका जो कुछ रेंज होने वाला, 100 नमबर दोस्तों काफी होते हैं, सूपर टेट में, तो 100 से 110 यह मैकसिममम होगा, 110 से उपर जो चातर जाएंगे, वो काफी कम होगे, वो 1000 संक्या उनके पास नहीं होगी, लिम्टेट संक्या होगी दोस्तों, 2000-3000 बच्चे ही होगे, जो 110 के उपर जाएंगे, बाती सभी चातर है 110 के नीचे ही रहने वाले, तो एक बात आप पर जो जाएंगे, मैकसिममम होगा, तो 25 संक्या वीटेज है, तो मैकसिममम सिच्चा मीत्र होगे, और दोस्तों कुछ चातर होगे, जो 70 से उपर भी जाएंगे, जाता नहीं होगे, कुछ चातर होगे, 70 से उपर BTC और B8 बी चातर, ठीक, इस बात को आपको समझना है, तो म मिल सकता है पूरा मौका है ठीक है ना तो जो दोस्तों में आपको यहां पर बता है डीटेश्ट रियालिटी दोस्तों यह होता है ना कि पहले छात्रों देखे कुछ छात्र होंगे जिनके अच्छी होगे 80-80% दोस्तों को मिला होगा हाइस्पूल इंटर में तो चले ठीक है उनके मैक्समा 32 नमर तकी ही पहुचेंगे ना 32 उनके यहां बनेगा और 100 नमर वहाल आते तो वहाँ पर 40 अंका बनेगा तो उनका दोस्तों बनेगा आपका 72 अंका गुड़ाग तो कुछ चात्र होंगे जो 70 से उपर भी जाएंगे और मैक्समा चात्र 70 की नीचे रहने वाल आज पहले यह फाइनल होने दीजिए आकिर फाइनल कटाप क्या बनेगी 40-45 या 60 और 65 तो दोस्तों जो भी फाइनल कटाप बनेगे उसके आदार पर हम लोग और डिसकतन करेंगे कि अब आकिर किने चात्रों को नौकरी मिलेगे जिकिए 60 और 65 की जीत के बाद मामला वन भी आर्सर तो नहीं होने वाले हैं ठीक है उसमें सभी BTC और B8 की 我們atm 97 में पास नहीं होगे कहाफ हो दोस्तों आज है और आज जब आजिसरा होगा उसी आप समझ जैंगे क्या होने वाला है ठीक है जिसके आपका दोस्तों आज आज के पैसलों होगीемся इनके में अधिवक्त आती गोगी उन्होंने अपनी सुन्वाई है दोस्तो मतलब अपना संमिशन उसको सम्मिट कर चुके हैं तो अब उनका दोस्तो जैसे ही आज परियार सर का संमिशन उसके बाद दोस्तो खाली BTC B8 करी जोइंडर लिया जाएगा बस वहीं से केस आज दोस करता है कि कितना समय देते हैं और मैक्सिमम उमीद है दोस्तों कि आज ही ये केस फाइनल होगा मतलब और रिजर्व होगा और इसके बाद दोस्तों जो सुनवाई है होंगी उसके अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे फिलाल आज दोपेर दो बचकर 15 मिनिट से आप लोग हम है इस्टे किनेक्टिट